हेलो welcome friends, मेरा नाम है अभिषेक शर्मा और मैं हूं आपका ऑनलाइन ट्यूटर। आज मैं आपको एक्सेल सॉफ्टवेयर पे एक ऐसा डाटा बनाकर दिखाऊंगा जो कि आपके लिए यूजफुल तो होगा, लेकिन आपके लिए सबसे ज़्यादा यूजफुल तब होगा जब आप यदि कमोडिटी चलाते हैं, मतलब कमोडिटी पे वर्क करते हैं, शेयर मार्केट पे वर्क करते हैं, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रखा है, तो उसके बॉन्ड को कैसे कैलकुलेट करें, उसके बॉन्ड को कैसे कैलकुलेशन आप करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। एनुअली एनुअली बॉन्ड को कैलकुलेशन करना बताऊंगा, जिसका यूज होता है शेयर मार्केट में, म्यूचुअल फंड में, कमोडिटी वगैरह में, तो उसके लिए। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना होगा, एक्सेल सॉफ्टवेयर को स्टार्ट करना होगा। मैंने न्यू वर्कबुक ले लिया ब्लैंक, और उसके बाद हमें यहाँ पे हेडिंग बनाना होगा। तो मैंने यहाँ से यहाँ तक मैंने सिलेक्शन करा एरिया और मर्ज कर दिया। मर्ज करने के बाद यहाँ पे हम हेडिंग में लिख लेते हैं commodity commodity slash share market slash mutual fund, I think यही होना चाहिए म्यूचुअल फंड की spelling, mutual fund bond calculation, और उसके बाद कैलकुलेशन, उसके बाद इसे सेंटर पे लाते हैं, साइज बढ़ा लेते हैं, bold, fill up colour, font colour. उसके बाद हमें क्या करना होगा, यहाँ पे हम लिख लेते हैं नेक्स्ट हेडिंग में, जो हमें नेक्स्ट हेडिंग बनानी है वर्क के लिए, तो जो वर्क के लिए हम नेक्स्ट हेडिंग बनाएंगे वो यहाँ नीचे से मैं स्टार्ट करता हूँ और यहाँ मैं लिखता हूँ एस आर नंबर। उसके बाद यहाँ पे हम डालते हैं मैच्योरिटी, और मैच्योरिटी को हम ईयर्स के हिसाब से देखते हैं तो ईयर्स लिख देता हूँ मैं। उसके बाद नेक्स्ट हेडिंग हम यहाँ पे डालते हैं कूपन रेट। उसके बाद कूपन रेट स्पेलिंग मिस्टेक, हाँ। उसके बाद हम यहाँ पे लिखते हैं कूपन पे। उसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे कूपन पे के बाद पर वैल्यू, पर वैल्यू। उसके बाद नेक्स्ट हेडिंग हम यहाँ पे डालते हैं वाई टी एम। उसके बाद हम यहाँ पे लिखते हैं present value, P R E S E N T, present value. अब सभी का सिलेक्शन करेंगे और फॉर्मेट पे ऑटो फिट कॉलम विथ पे क्लिक कर देंगे। अब जो मैच्योरिटी ईयर्स है इसे हम एन पी ई आर से कैलकुलेट करेंगे एक तरह से। ये आपकी नंबर ऑफ पेमेंट हो गई। इसके बाद हम यहाँ पे लिखेंगे इंटरेस्ट उसके बाद हम यहाँ पे लिखेंगे पी एम टी, उसके बाद हम यहाँ पे लिखेंगे ये जो पर वैल्यू है ये आपकी एक तरह से फ्यूचर वैल्यू मैंने माना, वाई टी ई एम को हमने रेट माना, उसके बाद प्रेजेंट वैल्यू है present P V value. Okay, अब इन सभी को दोबारा हम सेलेक्ट करके ऑटो फिट कॉलम विथ पे क्लिक कर देते हैं। अब क्या करना है हमें, अब हमें ये करना है, नंबर में नंबर डालते हैं वन टू थ्री, और मैं इसी तरह टेन डेटाबेस को कैलकुलेट करूंगा। उसके बाद नम, ये लिखा है एन पी ई आर, तो ये जो ईयर है ईयर मैंने डाल दिया suppose that two five four eight six seven six four five year तक, और यहाँ पे हमने डाल दिया एट। ऐसी इंटरेस्ट डालेंगे, इंटरेस्ट हमने डाल दिया सपोज that सबके लिए जो ये कूपन रेट है वो सबके लिए फिक्स है, तो मैंने इसे इंटरेस्ट को फाइव परसेंट ही रहने दिया। अब आता है पीएमटी। पीएमटी में हमने यहाँ पे प्रेजेंट वैल्यू में हमने सपोज that डाल दिया पीएमटी प्रेजेंट वैल्यू हंड्रेड है सबकी, पीएमटी जो है वो हंड्रेड है। इसी तरीके से फ्यूचर वैल्यू, फ्यूचर वैल्यू निकालना है तो फ्यूचर वैल्यू मान लीजिए मैंने यहाँ पे डाल दिया फिफ्टीन थाउजेंड, और इसके बाद हमने यहाँ पे डाल दिया एटीन थाउजेंड, उसके बाद मैंने यहाँ पे डाल दिया ट्वेंटी थाउजेंड, फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे डाल दिया suppose forty five thousand, sixty five thousand, fifty thousand, फिर उसके बाद forty five thousand, thirty five thousand, कुछ ज़्यादा हो गया था, twenty five thousand, twenty eight thousand. अब जो कूपन पे है उसे भी हम कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, जैसे डेढ़ सौ कर दिया, इसे ढाई सौ कर लेते हैं, साढ़े तीन सौ कर लेते हैं, साढ़े चार सौ कर लेते हैं, पाँच सौ पचास कर लेते हैं, छः सौ कर लेते हैं, चार सौ पचास कर लेते हैं, साढ़े तीन सौ और दो सौ सत्तर कर लिया हमने। उसके बाद यहाँ पे जो वाई टी एम जो रेट है इसे हम यहाँ पे फिलअप करेंगे। तो वाई टी एम रेट मैंने माना सपोज यहाँ एट परसेंट हो गया आपका, उसके बाद ये नाइन परसेंट हो गया, ये आपका टेन परसेंट हो गया, ये सिक्स परसेंट हो गया, सेवन हो गया, नाइन हो गया, सेवन हो गया, फाइव हो गया, सिक्स हो गया और फोर हो गया। तो इन सभी को भी मैं सिलेक्शन करके परसेंटेज पे क्लिक कर देता हूँ, परसेंटेज लग जाएगा आपका। हम्म क्या हो गया ये, कुछ ज़्यादा ही लग गया परसेंटेज, ओहो गड़बड़ हो गया। चलो इसे नॉर्मल कर लेते हैं हम पहले।
नॉर्मल ही डाल लेते हैं, एट परसेंट। अब इसे ड्रैग कर लेते हैं, अब चेंज करते हैं तो थोड़ा जल्दी चेंज हो जाएगा। Nine percent, ten percent, six percent, seven, eight, five, four, six, eight ऐसे। अब उसके बाद जो प्रेजेंट वैल्यू वो हमें निकालनी है पीवी। तो पीवी कैसे निकालेंगे वो मैं आपको अब क्लियर कराऊंगा। तो पहले मैं इसे हेडिंग थोड़ा सेट कर लेता हूँ, अच्छा से नहीं लगता ये। आ, ये सेंटर। अच्छा जी, अब हमें क्या करना है, यहाँ पे पीवी निकालना है। पीवी निकालने के लिए मैंने यहाँ पे फॉर्मूला लगाया इक्वल पीवी, शिफ्ट दबा के नाइन ब्रैकेट, और उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे जो रेट है, रेट है हमारा int rate rate eight percent comma N P E R है हमारा टू, मतलब two year, comma P M T present जो पेमेंट वैल्यू है वो आपकी ये है हंड्रेड। उसके बाद एफ वी है, फ्यूचर वैल्यू है आपकी फिफ्टीन थाउजेंड, और टाइप में लिखा है कि इसी इसी साल लास्ट या नेक्स्ट, मतलब शुरू से लास्ट तक, तो मैंने जीरो डाल दिया एंड ऑफ पीरियड के लिए और ब्रैकेट बंद करके एंटर। तो ये आपका आंसर निकल के आ गया। आंसर को नॉर्मल करने के लिए इस पर भी आप क्लिक कर सकते हैं, ये नॉर्मल आंसर आ जाएगा। ये होगी प्रेजेंट वैल्यू। दोबारा निकालते हैं, थोड़ा जूम करते हैं, इक्वल पीवी, शिफ्ट दबा के नाइन, रेट पे रेट है आपका nine percent comma N P E R है आपका five year comma P M T payment value है डेढ़ सौ कॉमा और एफ वी है फ्यूचर वैल्यू अट्ठारह हज़ार कॉमा जीरो ब्रैकेट बंद और एंटर। तो ये आपका आंसर निकल जाएगा और इसे यहाँ से ठीक कर सकते हैं। सभी को सेलेक्ट करके आप ड्रैग कर लीजिए, सभी का आंसर निकल जाएगा। तो ये हमने प्रेजेंट वैल्यू निकाला। तो लेकिन क्या ये वैल्यू सही है? अगर ये वैल्यू सही है तो इसके अकॉर्डिंग तो ये कैसे पता चलेगा? तो इस वैल्यू को हम इस समय चेक करते हैं। तो चेक करने के लिए मैंने यहाँ पे एक अलग से एक हेडिंग बना लेता हूँ मैं कि ये आपकी जो पीएम जो पीवी वैल्यू है, प्रेजेंट वैल्यू है, वो ठीक है या नहीं, उसे चेकआउट करने के लिए मैंने यहाँ पे एक हेडिंग बनाया। क्या बनाया? रिसर्च, रिसर्च, और इसके बाद यहाँ पे लिखा मैंने वैल्यू। अब रिसर्च वैल्यू हम देखेंगे तो रिसर्च वैल्यू पे मैंने क्लिक करा और उसके बाद मैंने यहाँ पे लिख दिया इन्हीं चीज़ों को। तो मैंने इन चीज़ों को यहाँ से सेलेक्ट करते हैं, कॉपी, और यहाँ पे क्लिक करके ट्रांसपोज और ओके, तो ये आपका निकल के आ जाएगा डेटा। एनपीआर इंटरेस्ट नहीं पता करना, कट और पेस्ट और इसे क्लियर ऑल, मतलब क्योंकि मैंने पीवी तो निकाल ही लिया तो पीवी मैंने हटा दिया, एनपीईआर ये हो गया, पीएमटी वैल्यू ये हो गई, एफवी वैल्यू ये हो गई और रेट होगा ये। तो इन सभी को हम निकालेंगे। अगर यही चीज़ें आती हैं तो इसके मतलब आपकी जो प्रेजेंट वैल्यू है वो ठीक है। तो प्रेजेंट वैल्यू जो है वो चेक करने के लिए मैंने रिसर्च ऑप्शन खोला और इस पे मैंने फॉर्मूले अब सेट करूंगा। तो equal N P E R bracket rate जो है वो eight percent comma P M T value है जो, सॉरी ये क्या आ गया, पीएमटी वैल्यू जो है वो है hundred comma PV value जो है वो है आपकी ये कॉमा एफवी वैल्यू जो है वो है पंद्रह हज़ार कॉमा और जो टाइप में जीरो ही डालेंगे, ब्रैकेट बंद करके जैसे ही एंटर करते हैं तो एनपीआर जो दो है वो निकलना चाहिए और निकल गया। इसका लिए ये आंसर ठीक है। पीएमटी तब भी चेक कर लेते हैं, इक्वल पीएमटी, ये रेट जो है वो एट परसेंट है कॉमा एनपीईआर है ये है टू कॉमा पीवी जो है प्रेजेंट वैल्यू वो ये है कॉमा एफईवी वैल्यू जो है वो ये है कॉमा जीरो ब्रैकेट बंद और एंटर। तो ये आपका हंड्रेड आ गया, हंड्रेड ये रहा, डॉलर का सिंबल यहाँ से हटा सकते हैं। हम्म, इस पर क्लिक करना था। अब आता है F V equal F V shift दबा के नाइन, रेट जो है वो है हमारा eight percent comma N P R जो है हमारा ये रहा कॉमा दो सालों तक देना है N P R number of payment, और पीएमटी वैल्यू है जो हमारी हंड्रेड कॉमा पीवी जो है ये है कॉमा जीरो ब्रैकेट बंद एंटर, पंद्रह हज़ार पंद्रह हज़ार सही है, एफ वी निकल आया। अब रेट निकालते हैं, equal R A T E rate shift दबा के नाइन, एन पी ई आर है जो हमारा वो है हमारा N P R two two year, P M T value जो है पेमेंट की वैल्यू वो है हमारी ये हंड्रेड, उसके बाद पीवी जो प्रेजेंट वैल्यू है वो ये है, और जो हमारा एफवी है फ्यूचर वैल्यू वो फिफ्टीन थाउजेंड है, और टाइप में जीरो गैस छोड़ दीजिए, ब्रैकेट बंद करके एंटर करिए, निकल जाएगा एट परसेंट रेट। इसका मतलब हमारा जो डेटा है वो ठीक है और जो हम निकालना चाह रहे थे। तो इस तरीके से आप अपना जो बॉन्ड को है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। जो आप मैच्योरिटी फंड होता है, जो आपका शेयर मार्केट होता है या कम्युनिटी यदि आप चलाते हैं तो आप इस तरीके से एनुअली उसका जो डेटाबेस है वो कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में भी आया होगा और पसंद भी आया होगा। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें। यदि आपने मेरे पेज को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियो बनाता रहता हूँ आपके लिए, ताकि आप कुछ सीख सकें। और वैसे तो देखो मैं अपने आप को इतना ये नहीं मानता कि हाँ मुझे बहुत कुछ आता है, लेकिन जितना मुझे आता है मैं वो बताने की पूरी कोशिश करता हूँ। दरअसल कभी कभी मुझसे कुछ गलतियाँ भी होती हैं, तो सर कमेंट के थ्रू आप कमेंट कर दिया करिए कि सर ये ऐसे भी हो सकता है, तो मैं उस पर अगली बार थोड़ा सा ध्यान रखूँगा। बाकी मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।